अगर हम चाहते हैं कि दिवाली में हमारे पास सिर्फ और सिर्फ खुशियां ही हो तो कुछ सावधानियों को हमको अपना लेना चाहिए। सबसे पहली बात कि दिया जलाते समय या पटाखे जलाते समय हमको ढीले कपड़े नहीं पहनना है, बल्कि चुस्त कपड़े पहनेंगे तो ज़्यादा सुरक्षित रहेंगे। जब भी पटाखा जलाने की तैयारी करें तो साथ ही एक पानी से भरी हुई बाल्टी भी अपने पास रख लें, ताकि अगर कहीं किसी का हाथ आदि जल जाए तो तुरंत उसमें हाथ को डुबा दिया जाए और पानी के कारण वह जलन कम हो जाएगा और आग का असर भी बहुत कम होगा। पटाखे बच्चे कभी भी अकेले ना जलाएं। जब भी आप पटाखे चलाना चाहें तो साथ ही किसी बड़े को, आपके मम्मी को, पापा को, दादा दादी या चाचा इत्यादि को अपने साथ रखें, ताकि कोई खतरा होने पर वो आपको आगाह कर सके और आपकी मदद कर सकें। कभी भी एक साथ बहुत सारे पटाखों को आसपास नहीं जलाना चाहिए, इनसे ध्यान भटक सकता है और अगर डिसीजन लेने में कुछ गलती हो गई तो बड़ी दुर्घटना भी घट सकती है। हमेशा फर्स्ट एड बॉक्स भी दिवाली के समय तैयार रखना चाहिए, ताकि जलने की स्थिति में दवाइयाँ इत्यादि की उपलब्धता सहज ही हो जाए। फुलझड़ी को जलाने के बाद कभी भी ज़मीन पर ऐसे ही ना फेंक दें, किसी का पैर पड़ सकता है और पैर जल सकता है। इसके बजाय एक बाल्टी अलग से रखें जिसमें कि कुछ मात्रा में पानी भरा हो और उसमें जली हुई फुलझड़ियों के जो टुकड़े हैं उसको डालें, ताकि वह तुरंत ठंडा हो जाए और किसी को भी नुकसान ना कर सके। ये ज़रूर ध्यान रखें कि जहाँ पर भी आप पटाखे जला रहे हैं वहाँ आसपास ज्वलनशील पदार्थ ना हो, जैसे कि कोई कागज़ के टुकड़े अगर चारों तरफ बिखरे पड़े हों तो वहाँ भी आग पकड़ सकता है। अगर कोई तेल बिखरा पड़ा हो या तेल से भीगा हुआ कोई कपड़ा रखा हो तो वहाँ आग लगने की संभावना है। इसलिए जहाँ भी पटाखे जलाएं वो जगह साफ़ सुथरी होना ज़्यादा सुरक्षित है। कभी भी पटाखों को जलते हुए दियों के पास न रखें, अगर उसमें आग लगी तो सारे पटाखे एक साथ फूट सकते हैं और गंभीर दुर्घटना हो सकती है। नायलॉन वाले कपड़े कभी जब जलते हैं तो ये शरीर से चिपक जाते हैं और कभी जलने के बाद कपड़ों को उतारने की कोशिश की गई तो वो साथ ही साथ चमड़ी भी उतरने लगती है। इसलिए पटाखे जलाने वालों के लिए सूती कपड़े ज़्यादा सुरक्षित हैं। जब भी पटाखे जलाना हो तो लंबी डंडी का प्रयोग करें और उसके आगे अगरबत्ती या मोमबत्ती को लगा करके फिर उससे पटाखों में आग लगाएं। सीधे हाथ में छोटी सी माचिस की तीली से अगर पटाखों को आग लगाया जाए तो घायल होने का खतरा ज़्यादा होता है। पटाखे जलाते समय जूते पहनकर रखें ताकि जली हुई फुलझड़ी आदि पर पैर पड़कर पैर को जला ना सके। कभी कभी हम किसी पटाखे को जलाने की कोशिश करते हैं पर वह जल नहीं पाते। ऐसे पटाखों को दोबारा फिर से जलाने ना जाएं, अपितु चिमटे इत्यादि के प्रयोग के द्वारा उसे उठाकर किसी पानी की बाल्टी में डाल दें ताकि अचानक फूट ना जाए या कोई दूसरा उसे जलाने की कोशिश में घायल ना हो जाए। मित्रों, आजकल सैनिटाइज़र का बहुत इस्तेमाल किया जा रहा है और ये सैनिटाइज़र अति ज्वलनशील पदार्थ है। अगर आप हाथ में सैनिटाइज़र लगा करके पटाखे को जलाने जाएंगे तो हो सकता है आपके हाथ में ही आग लग जाए, इसलिए सैनिटाइज़र का प्रयोग करते समय विशेष सावधानी रखें और इसको पटाखे जलाने से पहले या किसी प्रकार के आग का काम करते समय सैनिटाइज़र का प्रयोग हाथों पर बिल्कुल भी ना करें। मित्रों, अभी कोरोना का डर खत्म नहीं हुआ है, इसलिए फिजिकल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन यथावत जारी रखें, मास्क लगा करके रखें, हाथों को बार बार धोते रहें और किसी को बधाइयाँ देना हो तो उसके लिए हाथ मिलाना या गले लगना, इससे अभी बचें, अपितु हाथ जोड़कर नमस्ते करके बधाइयाँ दें। एक और सावधानी, चूँकि दिवाली में पटाखों से हवा प्रदूषित हो जाती है तो ऐसी स्थिति में जो श्वास रोगी हैं, दमा के मरीज हैं, उनको श्वास लेने में तकलीफ बढ़ सकती है। अगर किसी भी व्यक्ति को इस प्रकार के वातावरण में दम घुटने की स्थिति बन रही है, श्वास लेने में तकलीफ हो रही है, तो ऐसे व्यक्ति को तुरंत साफ सुथरी जगह पर ले जाएं जहां पर कि धुएं का असर ना हो और डॉक्टर को तुरंत कॉल करें या चिकित्सकीय सहायता प्राप्त करें। अंतिम सावधानी, पटाखे इत्यादि जलाने के बाद हाथ को अच्छी तरह धो लें, उसके बाद ही खाने पीने के सामान को हाथ लगाएं, क्योंकि पटाखों में जो सामग्री इस्तेमाल किया जाता है वो एक जहरीली सामग्री होती है जो स्वास्थ्य को ख़राब कर सकती है और मुसीबत में डाल सकती है। इसलिए हाथों को अच्छे से धोएं, उसके बाद ही कुछ खाने पीने का काम करें। मित्रों, ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने मित्रों को भी शेयर करें। अगर आपका कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दें ताकि आगामी वीडियो अपलोड होते ही आपके पास सूचना तुरंत पहुंच जाए। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अगले शुक्रवार को नए वीडियो के साथ दोपहर तीन बजे।